स्वागत है आप सभी का। आपके साथ मैं हूं अपर्णा। मौसम वक्त हो गया है मध्य प्रदेश की महाडिबेट का, जिसमें आज बात इंडिया टीवी सीएनएक्स के सर्वे की, जिसके मुताबिक एक बार फिर मध्य प्रदेश में bjp बड़ा खेल करने वाली है।
जय श्री राम बोलो और भूखे मर जाओ।
मैं ये मेहनत आपका दिल जीतने के लिए कर रहा हूं।
लोकसभा चुनाव का रण तैयार है, बस थोड़ा इंतजार और जब चुनाव का बिगुल बज जाएगा। लेकिन इससे पहले इंडिया टीवी सीएनएक्स का एक सर्वे आया है। सर्वे के मुताबिक अगर आज चुनाव होते हैं तो मध्य प्रदेश में bjp को बढ़त मिल रही है, तो वहीं congress हवा हवाई होती नजर आ रही है। यानी congress के जो दावे हैं उन दावों का जमीन पर असर होता नजर नहीं आ रहा। bjp पर जनता का भरोसा बरकरार है, यानी सर्वे में bjp की जीत नजर आ रही है और congress को नुकसान होता हुआ भी दिख रहा है। इस बार congress का खाता भी नहीं खुल रहा है, ऐसा सर्वे में बताया गया है। यानी kamalnath का गढ़ छिंदवाड़ा भी इस बार bjp के ही खाते में जा रहा है। क्या है इंडिया टीवी सीएनएक्स के सर्वे में, चलिए आपको समझाते हैं। देखिए, इंडिया टीवी सीएनएक्स के सर्वे में congress की करारी हार दिख रही है और bjp का प्रदर्शन पिछले चुनाव में के मुकाबले बेहतर दिख रहा है। bjp 29 की 29 सीटों पर इस बार शामिल नजर आ रही है। 29 सीटें हैं मध्य प्रदेश में लोकसभा की। 2019 में bjp को मिली थी 28 सीटें, एक सीट गई थी congress के पास, छिंदवाड़ा kamalnath का गढ़। लेकिन इस बार 2024 में bjp 29 की 29 सीटों पर काबिज होती दिखाई दे रही है। इंडिया टीवी सीएनएक्स के सर्वे की हम बात कर रहे हैं, तो यहां मध्य प्रदेश का मूड bjp के साथ दिखाई दे रहा है कि bjp सभी 29 की 29 सीटों पर, यानी कि kamalnath के गढ़ छिंदवाड़ा में भी यहां सेंध लगाती हुई दिख रही है। 2019 की बात हम कर रहे हैं, bjp 28 सीटों पर थी, congress एक सीट पर थी, कुल सीटें 29 सीटें। लेकिन इस बार bjp 2024 में इंडिया टीवी सीएनएक्स के सर्वे में दिखाई दे रही है कि वो 29 की 29 सीटें जीत लेगी और bjp पिछली परफॉर्मेंस से अच्छा परफॉर्म करती हुई दिखाई दे रही है। ये हम लगातार दोहरा रहे हैं कि ये है इंडिया टीवी और सीएनएक्स का सर्वे जो ये तस्वीर दिखा रहा है। और पहले ही bjp साफ कर चुकी है कि सभी सीटें मध्य प्रदेश के अंदर वो जीतने जा रही है। एनडीए का नारा है 400 पार का, और मध्य प्रदेश में 29 की 29 सीटों पर bjp यहां जीतती हुई दिखाई दे रही है। यानी कि मध्य प्रदेश की जनता का मूड bjp की तरफ नजर आ रहा है। इसी सर्वे पर आज हम करेंगे महाडिबेट। हमारे साथ खास मेहमान जुड़ चुके हैं। कौन कौन हमारे साथ जुड़ गया है उनका परिचय आपसे करवा देते हैं। बड़ी स्क्रीन पर आपको दिखाई देंगे मेहमान।
bjp के विधायक हैं आशीष शर्मा, वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं। congress के विधायक हैं सुरेश राजे, वो भी जुड़ चुके हैं। चुनाव विश्लेषक है जयंत वर्मा, वो भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। सरमन नगेले जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, और साथ ही मेरे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं संजय राणा जी, राजनीतिक विश्लेषक हैं। हमारे साथ सुरेश राजे जी नहीं हैं अभी, लेकिन हम उनसे कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि जल्द ही वो जुड़ भी जाएंगे। सरमन नगेले जी, जो ये तस्वीर अब तक निकलकर सामने आ रही है, bjp ने तो विधानसभा चुनाव के अगले ही दिन रिजल्ट आया और अगले ही दिन कह दिया शिवराज सिंह चौहान ने कि 29 के 29 फूलों की माला नरेंद्र मोदी के गले में हम डालेंगे, यानी कि MP की 29 सीटों पर नजर थी उनकी। यहां सर्वे बता रहा है कि 29 की 29 इस बार bjp के पास।
देखिए अपर्णा जी, माननीय शिवराज सिंह चौहान जी चुनाव के उपरांत जो है ना, जब सरकार बन गई तो वो दिल्ली ना जाके छिंदवाड़ा अगले ही दिन पहुंच गए थे। तो उनका लक्ष्य शिवराज सिंह चौहान जी का, bjp का, कि 29 सीटें जीतना है हमको मध्य प्रदेश से। अभी 28 उनके पास हैं और यदि वो उसमें जातिगत आंकड़ा देखें तो 4 SC की सीट निर्धारित है, आरक्षित है, और 6 ST की। अब मैं इसमें आपके जो सर्वेक्षण की बात आ रही है उस पर मैं बात करना चाहूँगा। देखिए मेरे पास कल ही एक किताब आई है, मीडिया में चुनावी सर्वेक्षण, एक भारतीय परिदृश्य, और इसके लेखक है एन भास्कर राव, और ये CMS के संस्थापक हैं। इन्होंने लंबा अपना अनुभव है इनका, लगभग उनकी 70 से ऊपर की लगभग उम्र होगी। उनके इसको अध्ययन करने के बाद मैं इस निष्कर्ष पे पहुंचा हूं कि सर्वे का आपका आकार क्या है, सर्वे का आपका साइज क्या है, सर्वे के आपके जो विषय हैं वो क्या हैं, फिर सर्वे आपने क्या ऑनलाइन किया है, क्या SMS के द्वारा किया है, क्या इंटरनेट के माध्यम से किया है या टेलीकॉलिंग के माध्यम से किया है, सर्वे का आपका मेथड क्या है एक। दूसरा, सर्वे और भी तरह के होते हैं, लेकिन ये जो सर्वे अभी जो आया है ये अभी प्रारंभिक रूप में सर्वे है, अभी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लगा नहीं है और चुनाव में अभी वक्त है, तो हो सकता कि ये सर्वे जो है ना सटीक ना निकले। ये सर्वे कुछ हद तक तो ठीक रहते हैं लेकिन पूरी तरीके से सही नहीं होते हैं। ये ऐसा पिछले चुनाव जितने भी हुए हैं भारत में, वैसे तो देखिए सर्वे की जहाँ तक मेरी जानकारी है 1967 में जब इंदिरा जी की प्रचंड बहुमत के साथ सरकार आई थी तो उस समय एक पार्टी टूटी थी, तब ये सर्वे का प्रचलन तब से आया था। तो अब ये सर्वे जो है ना कितना सटीक बैठेगा ये कहना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि अभी समय है। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि माननीय नरेंद्र मोदी जी ने जो 22 जनवरी 2024 के बाद से पूरे देश में एक नैरेटिव सेट किया है, उसका अभी वो नैरेटिव उनका सस्टेन चल रहा है। जैसे कि मध्य प्रदेश का पूरा कैबिनेट जो है ना अभी अयोध्या दर्शन के लिए गया है। अभी माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने चित्रकूट में भी उसी से संबंधित बात की है। और इसके साथ साथ आज देखिए चर्चा भारत में 370 या 400 की हो रही है।
सर्वे गलत हुए थे, लेकिन और पश्चिम बंगाल के लिए सर्वे भी गलत हुए थे, लेकिन हमने हाल ही विधानसभा चुनाव में देखा कि वहां सर्वे सही साबित भी हुए। मध्य प्रदेश को लेकर भी जहां एक तरह से पूरी वेव दिख रही थी congress को लेकर, लेकिन कई सर्वे बता रहे थे कि नहीं वेव है लेकिन जमीन पर नहीं है, और हमने देखा भी रिजल्ट। खैर जयंत वर्मा जी, इसी बात को मैं आगे बढ़ाते हुए ये कहती हूँ कि नगेले जी सही कह रहे हैं कि बहुत शुरुआती दौर है अभी, और जब आगे आगे हम चुनाव के और करीब पहुंचेंगे तो शायद चीजें अलग भी हों। लेकिन यहां पर सवाल ये उठता है कि bjp शुरुआत से ही, अगर हम कहें कि विधानसभा चुनाव के नेक्स्ट डे से ही bjp साफ कर रही है कि जो एक सीट हम हारे थे वो भी इस बार हमारी होगी, और congress के नेता कह रहे हैं कि 15-16 तो हम जीत ही जाएंगे। तो जब जिनका लक्ष्य ही इतना हो तो फिर वो हासिल क्या करेंगे, सवाल तो उठेगा ही।
जैसा अभी सर्वे के बारे में चर्चा हुई तो छत्तीसगढ़ के चुनाव में पिछले छत्तीसगढ़ में तो जितने भी सर्वे आए थे वो सब कह रहे थे congress की सरकार बनेगी, और बाद में वो बिल्कुल उल्टा हो गया। तो ऐसा लगता है कि अभी जो सर्वे है ये बड़ा प्रीमैच्योर है, और जब तक पूरे कैंडिडेट डिक्लेयर नहीं हो जाते हैं, congress के भी नहीं हो जाते हैं।
हम्म
और दूसरा यह है कि अभी तो जिस छिंदवाड़ा की सीट के बारे में चर्चा हो रही है, और तो छिंदवाड़ा में तो अभी तक डिक्लेयर नहीं किया है वहाँ कौन कैंडिडेट हैं। kamalnath हालांकि बड़े उत्सुक हैं कि उनके बेटे को भाजपा में ले लिया जाए और फिर उसके बाद उनको भारतीय जनता पार्टी से लोकसभा का कैंडिडेट डिक्लेयर किया जाए, ताकि वो सीट निकाल अपनी बचा रखें। और नहीं तो जो kamalnath का कहना है कि अभी सब डिमोरलाइज्ड है, congress का जितना भी वो काडर है वो डिमोरलाइज्ड है।
हम्म
और छिंदवाड़ा में तो सारे छोड़ के जा रहे हैं, पार्षद ने छोड़ दिए वहाँ पे बहुत सारे। अभी राहुल गांधी की ये पदयात्रा निकली थी, उसमें छिंदवाड़ा के विधायक पहुँचे ही नहीं है, उसमें शामिल नहीं हुए, kamalnath भी शामिल नहीं हुए, केवल उज्जैन गए थे। तो अभी तो बड़ी स्थिति मतलब स्पष्ट नहीं है, पर ऐसा लगता है कि जो सर्वे आया है, वैसे तो आम तौर पे ये माना जा रहा है कि अभी जो नैरेटिव सेट हुआ है, जैसा आपने कहा कि भाई ये जो राम जन्मभूमि वाला मामला था और वहाँ पे प्राण प्रतिष्ठा हुई है रामलला की, उसके बाद लगभग 6-7% सीटें वोट्स भारतीय जनता पार्टी को अतिरिक्त मिलेंगे और उनका टारगेट भी 50% वोट का है, और उससे यहाँ की सभी सीटें वो जीत लेंगे।
हम्म
पर अब देखना है कि congress कौन कौन अपने बड़े बड़े दिग्गजों को चुनाव में उतारती हैं और उसके बाद क्या नतीजा आता है। जी हाँ।
जी ठीक है।
संजय सर, क्या लग रहा है आपको, ये जो सर्वे है कितनी सही तस्वीर बता पा रहा है या अभी हमें सही तस्वीर के लिए रुकना होगा, इंतजार करना होगा?
देखिए, जब सर्वे की हम चर्चा करते हैं तो सर्वे में एक तरह से जैसे भाई साहब बता रहे थे कि सर्वे में सैंपल साइज कितना है और आपका इंक्लाइनमेंट कैसा और आपके क्वेश्चनियर कैसे हैं, उस पर बहुत कुछ डिपेंड होता है। क्योंकि सैंपल साइज इतना छोटा होगा तो एक्यूरेसी रेट उतनी कम हो जाती है, अगर सैंपल साइज अच्छा है तो एक्यूरेसी रेट ज़्यादा रहती है। वो तो चलिए सर्वे को छोड़ दीजिए, लेकिन जहाँ तक आप बात कर रहे हैं और एग्जाम्पल में देते हो, अप्रूवल रेट कल आया है मोदी जी का। मोदी जी का अप्रूवल रेट तकरीबन अगर आप 19 का चुनाव का देखें तो 50-55% था। अभी जो कल का रेट आया है वो 75% आया है, यानी 2022 की अगर तुलना करें दिसंबर अक्टूबर का, उनका अप्रूवल रेट 67% था और आज वो बढ़कर 75% हो गया। और जो राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा हुई है उसकी वजह से अप्रूवल रेट में तकरीबन 10% का इजाफा हुआ, यानी बदलाव हुआ है। और अपर्णा जी, आपको याद होगा आपकी डिबेट में मैंने बोला था कि छिंदवाड़ा की सीट congress हार रही है और आप देख लीजिए आपके सर्वे में दिखा रहा है कहीं ना। देखिए, जहां तक बात, अगर मैं बार बार ये बोलता हूं, देखिए कोई भी चुनाव जीतने के लिए आपको संगठन और इसकी विचारधारा का होना बहुत जरूरी है। नैरेटिव को माइनस कर दीजिए, नैरेटिव वैरेटिव कुछ नहीं होता है। एक विचारधारा होना चाहिए, संगठन होना चाहिए, फिर नेतृत्व होना चाहिए, फिर नैरेटिव होता है। आपके पास चारों नहीं है तो आप चुनाव नहीं जीत सकते हैं। और इस समय congress हो या किसी भी विपक्षी पार्टी के पास ये चारों चीज का समावेश या समझिए समावेश और एक तरह से सब चीजें एक साथ नहीं है, जिसकी वजह से इनको कहीं ना कहीं नुकसान उठाना पड़ सकता है। और ये इसका रिजल्ट में आप देखेंगे जब रिजल्ट आएगा तो उसका प्रतिरूप दिखने लगेगा। तो सबसे पहले आपको संगठन मजबूत करना चाहिए। जहां तक बात हो रही थी, किसी ने व्यक्ति ने बोला कि छिंदवाड़ा से वो चाहते थे bjp का टिकट, नहीं, वो bjp का समर्थन चाहते थे, कभी भी वो चाहते नहीं थे कि वो bjp ज्वाइन करेंगे, लेकिन bjp ने उनको मना कर दिया है। तो देखिए bjp इस समय स्ट्रेटेजिक पार्टी है, नंबर 1। नंबर 2, उनके पास एक नेतृत्व जिसपे जनता 75%, देश की 75% जनता विश्वास करती है। और एज ग्रुप में अपना आपको अगर आंकड़ा एक और देंगे कल का तो ताजुब हो जाएगा। 18 यानी जो 18 साल का बच्चा जो पहली बार वोट डालेगा उसका जो रेशियो मांगा गया है वो 73% है। आप सोच सकते हैं जो बच्चा भी जस्ट पहली बार वोट डालने जा रहा है वो अगर 71% प्रधानमंत्री की तरफ इंक्लाइन है तो कितना बड़ा शिफ्ट है। तो इसको नैरेटिव को या इसको इस परसेप्शन को या जिस तरह के लोगों को झुकाव है इसको तोड़ने के लिए विपक्षियों को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। और हमें नहीं लग रहा कोई भी विपक्षी पार्टी इस समय उस लेवल की स्ट्रेटजी, प्लानिंग, इंप्लीमेंटेशन, एग्जीक्यूशन, सोच, विचार, एजेंडा, डंडा, झंडा वो लेके आ पाए। तो समस्या यही हो रही है, जब तक आप सब चीज़ों को लेकर नहीं चलेंगे, लॉन्ग टर्म पॉलिसी नहीं बनाएंगे किसी भी चीज़ के लिए, सक्सेस आपको नहीं मिल सकती है, चाहे congress हो या कोई भी विपक्षी पार्टी हो, उनको इस तरह से हार का सामना करना पड़ेगा।
तो जो फर्स्ट टाइम वोटर्स हैं उनमें तो क्रेज है ही, जो आंकड़े का हवाला आपने दिया, और मैं यहाँ पर क्योंकि वो मैंने खुद देखा है जमीन पर, जब विधानसभा चुनाव के लिए मैं मध्य प्रदेश घूम रही थी अलग अलग इलाकों में, तो महिलाओं के अंदर जो लोकप्रियता, मतलब प्रधानमंत्री मोदी की लोकप्रियता जो महिलाओं के बीच में है ना, उसे आप इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि उस घर का पुरुष भले ही किसी किसी को भी वोट डाले, डजेंट मैटर, लेकिन वो महिला तो प्रधानमंत्री मोदी के लिए ही पोलिंग बूथ तक जा रही थी वोट डालने bjp को। ये मैंने देखा है कई जगह पर।
एक चीज और कह दूं मैं, सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ।
जी नहीं नहीं जी बताइए।
58% पिछले बार का वोट परसेंटेज था MP में भारतीय जनता पार्टी का, 34% था congress का।
हाँ,
सोचिए कितना बड़ा डिफरेंस है। और उसमें और भी डेंट हो गया तो 60-67 अगर परसेंट चला गया तो समझ लीजिए एक तरह से मतलब जीरो ही पे आ जाएंगे। इनको उस पर
और 58 से वो 70 टारगेट कर रहे हैं ना, मैं यही बात कर रही हूँ कि वो एम कर रहे हैं 70% को और आप एम कर रहे हैं 15 से 16 सीटों को बात आप कर रहे हैं।
टारगेट देखिए। हाँ
अरे आप मनोबल बढ़ाने के लिए बोल दीजिए कि हम सभी सीटें जीतेंगे, नतीजे तो बाद में आएंगे ना, आप पहले शुरुआत तो कीजिए इस बात के साथ, आप मैनिफेस्ट करना शुरू कीजिए ना।
जी
आजकल कहा जाता है कि मैनिफेस्ट कीजिए, वो तो करना शुरू कीजिए।
जी
खैर आशीष जी, congress के हमारे साथ विधायक जुड़ते हैं लगातार, हम कनेक्ट करने की कोशिश करें, जरा अपडेट कर दीजिएगा मुझे कि क्या है उनका स्टेटस, जुड़ रहे हैं नहीं जुड़ रहे हैं। खैर आशीष जी, बात यहाँ पर ये हो जाती है, लेकिन एक बड़ी बात तो ये है, नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता का ग्राफ लगातार बढ़ रहा है, लेकिन कब तक उनके ही नाम पर आप इस तरह से जो तमाम नेता कार्यकर्ता है, कई बार शिकायतें ये भी मिलती हैं कि जनता कहती है कि भाई सुन नहीं रहे हैं हमारी, लेकिन प्रधानमंत्री जी क्योंकि हमारे लिए काम कर रहे हैं इसलिए हम वोट दे रहे हैं।
भारतीय जनता पार्टी के पास इस समय माननीय नरेंद्र मोदी जी के रूप में देश का एक सर्वमान्य नेतृत्व है, जिसे हर प्रांत हर वर्ग पसंद करता है। और जितने सर्वे आ रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि नरेंद्र मोदी जी की लोकप्रियता भारत में 2019 के चुनाव से भी कई गुना आगे बढ़ चुकी है। और यह इस बात का संकेत है कि जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने नारा दिया है कि इस बार 400 पार, ये 400 पार सिर्फ नारा नहीं है, देश में 400 से अधिक लोकसभा सीटें जीतने का भारतीय जनता पार्टी की तैयारी है। हमारे पास एक संगठन है, हमारी सरकार ने काम किया है। और कल आप चाहे माननीय प्रधानमंत्री जी का कार्यक्रम पश्चिम बंगाल की महिलाओं के बीच का देखें, किस तरीके से उन्होंने नारी शक्ति को पूरे भारत में हजारों स्थानों पर एड्रेस किया। देश की आधी आबादी जो कि अपने मताधिकार का प्रयोग करती है, उनमें मोदी जी के प्रति कितनी लोकप्रियता है।
नहीं नहीं, सवाल समझे नहीं आशीष जी, मैं ये कह रही हूं कि जनता तो स्वीकार रही है कि मोदी जी की लोकप्रियता है, वो काम कर रहे, जनता कह रही है, लेकिन सांसद विधायक जो काम नहीं करते और सिर्फ उनको bjp का बैनर होने का फायदा मिल जाता है, उनके लिए क्या?
आज समाज का मैं उसी पे आ रहा हूं। देखिए, भारतीय जनता पार्टी संगठन और उसके प्रत्येक पदाधिकारी, जनप्रतिनिधि जो इस सरकार का हिस्सा है, जो राज्य सरकारों का हिस्सा है, सब लोग काम करते हैं। और काम जब सामूहिक रूप से होता है, नेतृत्व तो कोई एक ही व्यक्ति करता है, लेकिन सामूहिक उत्तरदायित्व के साथ जब सब लोग काम करते हैं तो परिणाम सकारात्मक निकल कर आते हैं। आपको इस बात का भी एहसास होना चाहिए कि भारतीय जनता पार्टी एक ऐसा संगठन है जिसने भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी जी से लेकर नरेंद्र मोदी जी तक और कई सारे नेता इस देश को दिए, जिन्होंने अपने देश को परिवार माना और परिवार भाव के साथ काम किया। आज देश में अगर केवल एक ही नारा चल रहा है तो वो है मोदी जी का परिवार। उन्होंने कहा कि मेरा परिवार कभी आप लोगों ने नहीं देखा, लेकिन मेरा परिवार ये पूरा भारत देश है, आप सब लोग मेरे परिवार के सदस्य हो।
ठीक है।
तो भारतीय जनता पार्टी की कार्यपद्धति ऐसी है।
सुरेश राजे जी congress के विधायक हैं, हमारे साथ जुड़ गए हैं, फोन लाइन पर जुड़े हैं।
मेरी बात कंप्लीट होने दीजिए।
लेकिन सुरेश जी, आप तक आवाज पहुंच रही है मेरी?
भारतीय जनता पार्टी मोदी जी जैसा नेतृत्व खड़ा होता है।
सुरेश जी, क्या आप सुन पा रहे हैं मुझे?
जी अर्पणा जी।
सुरेश जी, विधानसभा में तो छत्तीसगढ़ की सभी, माफ कीजिएगा, छिंदवाड़ा की सभी सीटें तो congress ने हासिल कर ली, लेकिन यहाँ जो इंडिया टीवी CNX का सर्वे सामने आया है वो ये बता रहा है कि लोकसभा चुनाव में मुश्किल हो रही है आपके लिए। जो एक सीट थी वो भी bjp निकाल लेगी अपने पास।
नहीं अर्पणा जी, आपका सर्वे क्या कह रहा है, CNS का सर्वे क्या कह रहा है, इससे ज्यादा कोई फर्क हम पर पड़ता नहीं है। सर्वे तो हमको जीतता हुआ दिखा रहा था विधानसभा में, हम जीत पाए क्या? हमारी सरकार बनते दिखा रहे थे तमाम सर्वे, वो सर्वे ठीक निकले क्या? इसलिए अब सर्वे की कोई बात नहीं है, जनता के बीच जाने की बात है।
हम्म
जहां तक आपने कहा कि एक सीट बचाने के लाले हैं, मैं बहुत दावे के साथ कह रहा हूँ, तो अगली डिबेट में चुनाव के बाद जब आप हम और आप सामने होंगे, आमने सामने होंगे, तब पता चलेगा 15 सीट भी नहीं जीत पाएगी भारतीय जनता पार्टी।
हम्म
लाले इनको पड़ रहे हैं बचाने के, हमको खोने के लिए कुछ नहीं है।
हम्म
हमारे काय के लाले पड़ेंगे? एक सीट हमारे पास थी ना, 1 से 15 के पार जाएंगे हम, एक नहीं हम 15 के पार जाएंगे। ये तो जनता बताएगी आपका सर्वे मूड क्या कह रहा है। मोदी जी 400 पार ले जा रहे हैं, वो तो 500 पार भी ले जा सकते हैं, क्या दिक्कत है? हो सकता है 543 के पार भी ले जाए, उससे हमें कोई फर्क पड़ता नहीं है अर्पणा जी। और रही बात ये, मैंने कहा ना सर्वे, सारे सर्वे आप अभी बोल रही थी, मैं सुन रहा था आपको कि आप कह रही थी कि मैं जब देखने गई और सर्वे में मैं मूड महिलाओं का देख रही थी, अब पता नहीं आपके क्षेत्र में गई, जब विधानसभा का चुनाव चल रहा था अर्पणा जी, कोई भी टीवी चैनल, कोई भी सर्वे रिपोर्ट ये नहीं कह रही थी कि भारतीय जनता पार्टी लौट रही है, सभी कह रहे थे कि congress आ रही है, लेकिन इसके उल्टा हुआ ना। और अगर इसको आधार मान के चलते हो तो 2018 में भारतीय जनता पार्टी चुनाव हारी थी, congress की सरकार बनी थी, और जैसे ही लोकसभा का चुनाव आया तो ठीक उल्टा हुआ, वो 28 जीत गए, अब एक सीट पर रह गए।
सर सुरेश जी, आपने शायद शुरुआत से नहीं सुना मुझे। मैंने शुरुआत में ये भी कहा कि 2018 में कर्नाटक को लेकर सर्वे गलत हुए थे, पश्चिम बंगाल को लेकर भी सर्वे गलत हुए थे। मैंने शुरुआत में बात अपनी शुरू इसी अंदाज में की थी कि देखिए सर्वे सही गलत होते रहते हैं, लेकिन जो अभी ये CNX का सर्वे आया है उसकी तस्वीर पर हम बात कर रहे हैं। और बात जो आपने मेरे को लेकर कही कि महिलाओं के बीच मैंने क्या देखा क्या पाया, खैर महिलाओं के बीच उस समय भी हमने कहा था कि नरेंद्र मोदी के नाम की लोकप्रियता बनी हुई है और लगातार उसमें इजाफा हो रहा है, और वो हमने देखा वोट परसेंटेज के रूप में भी। लेकिन आप ही की बात पर आगे बढ़ते हुए आशीष जी, सुना आपने सुरेश राजे जी को, अगर आप आत्मविश्वास में हैं तो सुरेश जी भी कह रहे हैं कि हम भी पीछे नहीं हैं, हम भी कॉन्फिडेंट हैं कि लाले इस बार आपको पड़ेंगे, यानी कि bjp को पड़ेंगे।
वास्तव में congress के पास खोने के लिए कुछ है नहीं, उनके विधायक ने सही कहा, वो सब कुछ खो चुके हैं। और आखिरी और अंतिम प्रयास congress के युवराज न्याय यात्रा लेकर पूरे भारतवर्ष में कर रहे हैं। जो थोड़ा बहुत न्याय होना बचा है वो भी इस चुनाव में हो जाएगा और मान्यवर मोदी जी के नेतृत्व में पुनः सरकार बनेगी। देखिए, देश में वातावरण है, उन मुद्दों को मोदी जी की सरकार ने सुलझाया जो बरसों से भारत की छाती में नासूर बनकर चुभ रहे थे। धारा 370 हो, आतंकवाद हो, राम मंदिर का निर्माण हो, 3 तलाक पर कानून हो, और इसके अलावा असंख्य ऐसे विषय हैं, चाहे कृषि के क्षेत्र में विकास हो, भारत की आर्थिक प्रगति हो, कोरोना के वैश्विक संकट के समय सरकार के प्रयास हो, या चाहे सड़कों का, हवाई सेवाओं का, रेलवे का विस्तार हो। आज आम आदमी को दिल्ली में बैठी सरकार से जो अपेक्षा है उसको बढ़ाकर पूरा करने का काम मोदी जी की सरकार ने किया है। और वास्तव में देश की सुरक्षा को लेकर आज आम नागरिक चिंतित नहीं है, उसे पता है कि एक सक्षम नेतृत्व हमारे देश में मौजूद है। आज देश
अरे MP से आप देश की सुरक्षा को लेकर पहुंच गए, ठीक है। सरमन अकेले जी, तैयारियों को धार देने की आवश्यकता है कि नहीं इस समय, या congress के उम्मीदवारों के सामने आने के बाद ये जंग और दिलचस्प हो जाएगी, टफ फाइट हो जाएगी?
देखिए अपर्णा जी, जहाँ तक मेरी जो जानकारी है कि भारतीय जनता पार्टी की तो तैयारियां लगभग पूरी हो चुकी हैं, उनके टिकट भी अनाउंस हो गए। माननीय नरेंद्र मोदी जी ने झाबुआ में लोकसभा चुनाव कार्यालय का शुभारंभ किया, भोपाल में पार्टी के सारे पदाधिकारियों ने शुभारंभ किया और उनका कैंपेन चालू हो चुका है, उनके टिकट वितरण हो चुके हैं। तो भारतीय जनता पार्टी तो बहुत आगे चल रही है और भारतीय जनता पार्टी का अभी बस घोषणा पत्र आना है, बाकी कुछ और सीट्स रह गई हैं, वहाँ अनाउंसमेंट होना है। लेकिन congress पार्टी की जहाँ तक मेरे को जानकारी है कि 10 तारीख को जो मध्य प्रदेश से जो टिकट अनाउंस होना है उसको लेकर सेंट्रल इलेक्शन जो कमेटी है उसकी बैठक होगी। आज भी बैठक थी लेकिन मध्य प्रदेश का संदर्भ नहीं आया था, तो 10 तारीख को संभवतः मध्य प्रदेश का संदर्भ आएगा। तो मध्य प्रदेश के जो टिकट अनाउंस होना है congress के, वो अनाउंस हो सकते हैं।
दोनों को बोला
उसमें से कितने होते हैं कहना मुश्किल है। लेकिन देखिए, मेरा यहाँ फिर कहना है कि देश में इस समय ब्रांड मोदी चल रहा है और ब्रांड मोदी की क्रेडिबिलिटी है और क्रेडिबिलिटी के कारण जो है ना ब्रांड मोदी से लोग जो है ना प्रभावित भी हैं।
आगे डिबेट।
लेकिन जो विधान लोकसभा का चुनाव अभी का है, ये मई 2024 में जो चुनाव होंगे, ये जरूरी नहीं है कि ब्रांड मोदी अपना उतना जो चमकता हुआ एक जो बिकने वाला ब्रांड है वो उतना सेल हो पाए, क्योंकि कहना मुश्किल है।
उतनी शाइन मेंटेन रख पाए। जयंत जी, तो क्या आपको लगता है कि जो bjp ने 5 सीटें होल्ड कर रखी हैं वो congress की लिस्ट का इंतजार है?
यदि ऐसा हो।
जी जी हाँ, मुझे लगता है कि उसमें कुछ न कुछ तो अंदर खाने में चल रही है बात, और खासकर छिंदवाड़ा के बारे में, क्योंकि छिंदवाड़ा के बारे में kamalnath जी का तो काफ़ी ये है जोर इसी पे कि उनके बेटे को भाजपा की तरफ से टिकट दे दिया जाए और वो दल बदल कर लें। अब देखिए, पर ये जो सीटें अनाउंस नहीं हुई हैं भारतीय जनता पार्टी की 5 सीटें, तो उसमें पार्टी के अंदर ही काफ़ी कुछ वो है, कई कैंडिडेट्स हैं और कई गुट हैं जिनके कैंडिडेट वहाँ आना चाहते हैं। तो मुझे लगता है कि congress के जब ये 10 तारीख को डिक्लेयर होंगे तो तब तक भारतीय जनता पार्टी के भी ये 5 कैंडिडेट डिक्लेयर हो जाएंगे।
जी ठीक है। संजय जी, क्या लग रहा है आपको?
देखिए अपर्णा, जब हम चर्चा करते हैं ब्रांड की, तो ब्रांड का जो अब मैंने अप्रूवल रेट दिखाया, को मैंने तो नहीं बनाया है, एक एजेंसी ने बनाया और वो एजेंसी का हमेशा एक रिपोर्ट आती रहती है हर साल, तो उसका बनाया हुआ नंबर 1। नंबर 2, बात करते हैं कि जो चुनाव हो रहा है ये अब जान के देखिए, मुझे बोलने में कोई कुछ नहीं, मैं bjp का ना ही हूँ ना मैं congress का हूँ। ये जो चुनाव हो रहा है मोदी के नाम पे हो रहा है, कौन लड़ रहा है इससे कोई किसी को फर्क नहीं पड़ रहा। आपको आपने भी प्रश्न पूछा था bjp के हमारे मित्र से कि आपके विधायकों से नाराजगी है, बहुत से सांसदों से भी नाराजगी है, बहुत से विधायकों से भी नाराजगी है, फिर भी आदमी कमल के निशान पे, और कमल के ही सिर्फ निशान पे नहीं, मोदी के चेहरे पे वोट कर रहा है और वोट करेगा इस बार भी। तो उनके ब्रांड में इजाफा हुआ है, उनके ब्रांड में कोई कमी नहीं आई है। उस ब्रांड को मैनेज करने के लिए कोई दूसरा ब्रांड इस समय मार्केट में नहीं है जो उस ब्रांड का सामना कर सके।
तो आप कह रहे हैं कि ब्रांड मोदी की चमक लगातार बढ़ती जा रही है, तो वहीं bjp का आरोप है कि congress लगातार अपने युवराज को ही रिबूट कर रही है, रिलॉन्च करने की कोशिश लगातार करती रही है।
बढ़ती जा रही है।
बहुत शुक्रिया सभी का इस चर्चा में शामिल होने के लिए। मध्य प्रदेश की महाडिबेट में आज के लिए इतना ही, लेकिन इस सर्वे की तस्वीर को लेकर हमने बात करी है, आगे बात होगी छत्तीसगढ़ को लेकर भी। जुड़े रहिए हमारे साथ।